हमारे education system की problem यह है कि हम लोग इसकी मदद से जो जो चीज़े सीख्ट है उसमें से 10% भी हमारे practical life में किसी काम में नहीं आता है इसलिए practical life में चलने के लिए हम लोग required practical education हमारे parents या फिर हमारे आसपास की लोगों से collect करते है अब इसमें problem यह है कि अगर हमारे parents world के top 1% लोगों में से नहीं है तो वो लोग unconsciously हम लोगों को कैसे अमीर बना जा सकता है वो सिखाने की जगा कैसे गरीब बना जाता है वो सिखाते रहते हैं क्यूंकि वो लोग भी बच्पन से यही सीखते आते हैं एक बच्चा अगर अपने parents से पूछे मुझे पढ़ाई क्यों करना चाहिए जादा तर में उससे जबाब मिलता है पढ़ाई करके तुम्हें कोई अच्छी सी नौक भी पाना है जिससे कि तुम बहुत सारे पैसे कमा सको रॉबर्ट कियो सकी के poor dad मतलब उनके अपने पिता जिन्होंने PhD किया था लेकिन फिर भी हमेशा financial struggle करते थे वो भी यही कहा करते थे लेकिन रॉबर्ट के rich dad मतलब उनके एक friend के dad जो कि सिर्फ 8th grade past थे लेकिन हुआई के सबसे अमीर आदमी थे वो कुछ और ही कहते थे वो बोलते थे तुमको पढ़ाई करना है ताकि तुम बड़े होकर खुद के अपनी एक company खोल सको और बाकी लोगों को अच्छे job offer कर सको poor dad बोलते थे तुमें पैसे कमाने के लिए काम करना होगा जहाँ पर rich dad बोलते थे तुमको ऐसा रास्ता ढूरना है जिससे की पैसा तुमारे लिए काम करे हम गलती क्या करते है क्योंकि हमारे आसपास कोई rich dad नहीं मिलते है इसलिए हम लोग poor dad से financial education कलेक्ट करते है जिस बज देते हैं लेकिन अब internet connection इतना advance होने की बज़ा से हमें rich dads को ढूरने में कोई तकलीफी नहीं होना चाहिए Robert Kiyosaki, Napoleon Hill, Sandeep Maishwari ऐसे बहुत सारे rich dads है जिनसे अब हम अगर चाहे तो internet के जरिए सीख सकते है Smart Idea 1 सही आदमी से सही चीज सीखना नौकरी मिलने के बाद ज़ादा तर लोग सबसे पहले क्या करते हैं एक बाइक खरीते हैं या कुछ ऐसी चीज खरीते हैं जो खरीतने का बहुत दिनों से उनका desire था अब मैं दो टार्म्स को define करने वाला हूँ एक है assets और दूसरा है liabilities assets मतलब वो सारी चीजे जो हमारे pocket में पैसा ले आता है जैसे कि किराई पे दिया हुआ कोई घर या फिर कोई business या कोई भी चीज जिससे हमें कुछ regular income होता है और दूसरी तरफ है liabilities जो हमारे pocket से पैसे को बहार ले जाता है जैसे कि bike हपते में चार दिन पेट्रोल भरना पड़ता है या कोई भी expensive mobile जिसकी कोई जरूरत नहीं है कुछ साल या कुछ महीने बाद जो पूरी तरह से खराब होने वाली है इन सब चीजों को liabilities कहते हैं और यही सब चीजे अमिर बनने में रुकावट है तो किया हमें कोई भी bike या कोई भी expensive mobile यूज़ करना नहीं चाहिए नहीं ये गलत बात है सिर्फ हमें ये ध्यान में रखना है कि हमारे income की maximum percentage assets में invest हो और minimum percentage liabilities के पीछे खर्च हो मतलब हमें income की एक fixed maximum amount पहले ही side करके रखना होगा assets के पीछे invest करने के लिए फिर सब जरूरत की खर्च करने के बाद income की minimum percentage liabilities के पीछे खर्च करना है तभी जाके धीरे धीरे अमीर बना जा सकता है और नहीं तो जितनी भी income आए अगर उसके साथ साथ liabilities भी बढ़ते रहे तो हालात हमेशा एक जैसा ही रहेगा Smart idea 2 maximum assets minimum liabilities income करने की process normally दो तरह के होते हैं एक active और दूसरा passive active income मतलब आप जब तक काम करोगे सिर्फ उसी time में ही आपका कुछ income होगा मतलब जैसे की कोई दुकान जब तक दुकान खुला रहेगा और आप दुकान में बैटके चीजे बेचोगे तब तक ही आपका income हो रहा होगा लेकिन जब आपका दुकान बंध होगा और आप घर में सो रहे होगे तब आपका income भी बंध होगा दूसरी तरफ है passive income मतलब जहाँ पर आप जब कोई काम नहीं भी कर रहे हो तभी बी all the time आपका income हो रहा होगा जैसे की मेरा ये छोटा सा YouTube चैनल मैं जब घर में सो रहा हूँ तब भी मेरे चैनल पे viewers मेरे वीडियोज देख रहे हैं और उसी से all time मुझे income हो रहा है अगर आप सिर्फ active income के लिए काम करते हो तो आप पैसो के लिए काम कर रहे हो जो poor debts करते है मगर आप अगर passive income के लिए काम करो तो तब पैसा आपके लिए काम करेगी जो rich debts करते है क्योंकि अगर आपका सिर्फ तभी income होता है जब आप actively काम करते हो तो फिर इस short life span में आपका reach होने के chances बहुती कम है Smart idea 3 Passive incomes में invest करना ये तीन smart ideas मुझे Robert कियो सकी की book Rich Dad Poor Dad से मिला है अगले Wednesday फिर लोटाऊंगा नया IQ School topic लेके ऐसे और भी वीडियोस पाने के लिए और connected रहने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना ना भूले शुक्रिया